GST तो आप किसी न किसी रूप में भरते ही होंगे। अब माल एवं सेवा कर परिषद यानी GST एक नया नियम लाने जा रही है। अब क्या है ये नया नियम और क्या इससे आपको होगा नफा नुकसान, बताएंगे आपको वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम है कुणाल और स्वागत है आपका thinq 360 पर। नए नियम के तहत यदि किसी कंपनी या कारोबारी ने अधिक इनपुट टैक्स क्रेडिट या कहें ITC का दावा किया है तो उसे उसकी वजह बतानी होगी या अतिरिक्त राशि सरकारी खजाने में जमा करानी होगी। केंद्र और राज्यों के कर अधिकारियों वाली विधि समिति का विचार है कि सेल्फ जनरेटेड ITC और जीएसटीआर-3B रिटर्न में दायर ITC में अगर अधिक अंतर मिलता है तो GST के तहत पंजीकृत शख्स को इसकी सूचना दी जाएगी। साथ ही उससे पूछा जाएगा कि उसके द्वारा किया गया दावा सेल्फ जनरेटेड ITC से ज़्यादा क्यों है। अगर वह सही जवाब नहीं दे पाता है तो उसे अतिरिक्त राशि ब्याज सहित लौटानी होगी। GST परिषद की 11 जुलाई को होने वाली 50वीं बैठक में समिति की सिफारिशों पर अंतिम निर्णय लिया जा सकता है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि अभी कारोबारी अपने आपूर्तिकर्ताओं द्वारा किए गए कर के भुगतान का इस्तेमाल GSTR-3B में अपनी GST देनदारी निपटाने के लिए करते आ रहे हैं। चलिए अब जानते हैं अब किन्हें भुगतान करना होगा ऐसे मामलों में जहां जीएसटीआर 1 और GSTR-3B में घोषित टैक्स देनदारी में अंतर 25 लाख रुपए या 20% की तय सीमा से अधिक है, वहां कारोबारियों को इसकी वजह बताने या शेष कर को जमा कराने के लिए कहा जाएगा। GST नेटवर्क GSTR-2B फॉर्म तैयार करता है जो एक सेल्फ जनरेटेड डॉक्यूमेंट है। इसे आपूर्तिकर्ताओं द्वारा जमा कराए गए प्रत्येक दस्तावेज में ITC की उपलब्धता या अनुपलब्धता का पता चलता है। खबरों के मुताबिक विधि समिति का विचार है कि पंजीकृत व्यक्ति को बाहरी आपूर्ति या जीएसटीआर 1 का मासिक विवरण दाखिल करने की अनुमति उस समय तक नहीं दी जानी चाहिए जब तक कि उसने टैक्स अधिकारी को गड़बड़ियों के बारे में संतुष्ट न किया हो और या अतिरिक्त ITC के दावे को नहीं लौटा दिया हो। तो क्या कारण है इस नए नियम का? लेन देन के इस नए कदम का उद्देश्य फर्जी चालान के मामलों पर अंकुश लगाना है। जालसाज आमतौर पर सामान या सेवाओं की वास्तविकता आपूर्ति के लिए गलत तरीके से ITC का लाभ उठाने के लिए इस मार्ग का इस्तेमाल करते आ रहे हैं। ऐसे पंजीकरण फर्जी बिल या इनबॉक्स जारी करने या सरकार को चूना लगाने के मकसद से किए जाते हैं। GST के तहत फर्जी पंजीकरण का पता लगाने के लिए GST अधिकारियों ने दो माह का विशेष अभियान शुरू किया हुआ है। आसूचना महानिदेशालय यानी डीजीआई ने वित्त वर्ष 2022-23 में 1.01 लाख करोड़ रुपए में अधिक GST की चोरी का पता लगाया है, जो इससे पहले वर्ष की तुलना में दोगुना आंकड़ा है। इसने अधिकारियों में चौदह हजार मामले दर्ज किए हैं। ऐसे ही बिजनेस की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए thinq 360 के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको Twitter, इंस्टाग्राम और Facebook पर भी हमारे अपडेट्स मिलते आ रहे हैं, जिन्हें आप फॉलो कर सकते हैं, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। धन्यवाद।